तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस मैं लेके आया हूं यहां पर आफ्टर अपडेट के बाद one tap headshot tips and trick कैसे मारे गाइस, जो कि onetap headshot है m1887, M10 और जो कि अदर onetap वाली गन है उनसे गाइस। तो गाइस स्टार्ट करते हैं यहाँ पर फर्स्ट स्टेप से। तो गाइस सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको यहाँ पर ड्रैग headshot, उसके बाद बता-, बताऊंगा मैं आपको रोटेशन ड्रैग headshot। मतलब दोनों में ही headshot है, ड्रैग है, बट रोटेशन और यहाँ पर ड्रैग में बहुत ज़्यादा फ़र्क है गाइस। जैसे कि आपको सामने यदि बंदा है, मिड रेंज में बंदा है, तो उसको आप ड्रैग करके आसानी से मार सकते हो, बट आपके क्लोज रेंज में, बहुत क्लोज रेंज में बंदा है तो उसको जब तक आप रोटेट नहीं करोगे तो गाइस एनिमी को headshot लगना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो आपको सबसे पहले रोटेशन ड्रैग headshot के बारे में बताऊंगा, उसके बाद मैं बताऊंगा यहाँ पर ड्रैग headshot के बारे में। तो गाइस यहाँ पे आपको बहुत सी सारी चीज़ों के यहाँ पर ध्यान में रखना पड़ेगा, जैसे कि आपका एम असिस्ट हो गया, आपका जॉयस्टिक हो गया, जंप वाला बटन हो गया, और यहाँ पर गन स्विच वाला जो बटन है, गन जिससे आप निकालते हो उससे। तो गाइस बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, उसके बाद ही आप यहाँ पर देख सकते हो। तो गाइस सबसे पहले है एम असिस्ट। गाइस आपको एम असिस्ट को पूरा परफेक्ट बनाना पड़ेगा गाइस। एम असिस्ट मतलब रेड एम वाइट एम, मतलब जैसे सामने आप देख सकते हो गोल गोल जो कि है उसको कहते हैं एम असिस्ट। और मैंने बहुत ही बार बताया हूँ गाइस, एम असिस्ट को आपको सबसे पहले एनिमी के ऊपर कनेक्ट करना है, जॉयस्टिक के इस्तेमाल करके कनेक्ट करना है, बिल्कुल परफेक्ट कनेक्ट करना है रेड एम आते तक, और आपको ड्रैग मार देना है। तो गाइस ओपी वाला headshot लगेगा ही। आपको पीक लेना है, आपको ब-, बंदे का एनिमी का लोकेशन देखना है कि बंदा है कहाँ, किधर साइड से वो निकलेगा, राइट से निकलेगा, ला-, राइट से निकलेगा या लेफ्ट से निकलेगा। और आपको पीक लेना है और आपको एनिमी के ऊपर आपका वाइट एम को रेड एम करना है और बिल्कुल headshot मार देना है। ड्रैग जैसे ही करोगे वैसे ही headshot लग जाएगा। और आपको डिस्टेंस के हिसाब से, मतलब उसका रेंज के हिसाब से भी आपको रोटेशन करना है गाइस। यदि आपका र-, अलग रेंज है, मतलब दूर रेंज है, तो उसके लिए आप ड्रैग करोगे तो ऑटोमेटिक headshot लग जाएगा, बट रेड एम आना ही चाहिए। देखो सामने एक बंदा है, मैंने बहुत ही तेज़ी से उसको यहाँ पर किया। सबसे पहले आपको देखना है, सब-, सबसे पहले यहाँ पर देखो एनिमी के ऊपर मेरा रेड एम है आया, जैसे ही मैंने रोटेशन किया और डायरेक्ट ड्रैग कर दिया, बंदे को लगा headshot, बंदा हो गया डाउन। और गाइज मैं अपना मूवमेंट के हिसाब से आगे चला गया, ठीक है। अब फिर से देखो गाइज मेरे सामने एनिमी है, अभी वाइट एम है, और देखो वाइट एम से मेरा एम जैसे ही रेड होगा, यहाँ पे देखो मेरा भी वाइट एम है गाइज और मेरे हाथ में गन है। जॉयस्टिक का मैंने इस्तेमाल पहले ही कर लिया हूँ, अपने आप को स्टिल खड़ा कर लिया हूँ मैंने, अभी हवा में हूँ बट स्टिल खड़ा हो जाऊँगा, ठीक है। स्टिल खड़ा हुआ, देखो मैंने जॉयस्टिक का इस्तेमाल किया, सामने बंदा है, रोटेशन ड्रैग headshot मार दिया गाइज। ऐसे ही आपको वाइट एम से रेड एम लेके आना है जॉयस्टिक का इस्तेमाल करना है, अपने आप को स्टिल खड़ा करना है, बंदा जैसे दिखेगा वैसे ही आपको रोटेशन करना है और ड्रैग headshot मार देना है, ठीक है। रोटेशन आपको एम असिस्ट और जॉयस्टिक का इस्तेमाल करना ही है गाइस। यदि आप इसको परफेक्ट नहीं करोगे तो गाइस आपका headshot लगना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। सामने वाले बंदे की रेंज के हिसाब से आपको रोटेट करना है। यदि बंदा दूर है तो आपको बहुत ही रोटेट नहीं करना है ज़्यादा, ठीक है। आप यदि बंदा दूर है तो रोटेशन ज़्यादा नहीं करना है, आप ड्रैग कर दोगे तो सिंपल सा headshot लग जाएगा। बट यदि बंदा क्लोज रेंज में है तो आपको रोटेशन करना ही पड़ेगा। आपको सबसे पहले जंप करना और जॉयस्टिक का इस्तेमाल करके आपको पूरा स्टिल खड़ा हो जाना है। जैसे ही बंदा आया और मतलब रोटेट करना है और headshot जिधर उसका मुंडी है, राइट लेफ्ट ऊपर नीचे जहाँ भी है उधर आपको ड्रैग कर देना है, ऑटोमेटिक headshot लग जाएगा। तो गाइज I hope कि आप समझ गए होंगे। और गाइज ये headshot आपको एक दिन में नहीं बनेगा, दो दिन में नहीं, आपको बहुत ही प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब वो ट्रेनिंग में जाओ, पुतला उतला खड़ा रहता है वहाँ पे, उनको मारो। और ज़्यादा ये तो ट्रेनिंग में जाके गाइस प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करने से ही सब कुछ होता है गाइस। एक दिन में नहीं बनेगा, एक हफ्ता लगेगा, दो हफ्ता लगेगा, तीन हफ्ता लगेगा, बन जाएगा। महीने लगेंगे गाइस, बन जाएगा। onetap headshot मारते कोई सी भी गन से आप headshot मार सकते हो, बट आपको चाहिए प्रैक्टिस। प्रैक्टिस करोगे तो तभी आप ना onetap headshot पाओगे, मतलब मार पाओगे, ठीक है। सामने बंदे गाइस, देखो मैं बहुत ही सिंपल सा मारता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है, जंप करना है, जॉयस्टिक का इस्तेमाल करना है, आपको एम को वाइट से रेड करना है। यदि आपका एनिमी के ऊपर कनेक्ट नहीं होगा एम तो वो रहेगा वाइट, और जैसे कनेक्ट हो जाएगा वो रहेगा एम रेड। तो आपको वाइट से रेड करना है और बिल्कुल onetap headshot मार देना है। बंदा दूर है तो ड्रैग headshot और बंदा क्लोज में है तो रोटेशन headshot. तो गाइस आई होप कि आप सीख गए होंगे। जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, बाजू वाले बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर डालो, तो जब भी मैं वीडियो डालूंगा आपको Mobile में नोटिफिकेशन आ जाएगी और मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। Thank you.